सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं साइकिल का bottom Bracket से साउंड का प्रॉब्लम, नॉइस का प्रॉब्लम, आवाज़ का प्रॉब्लम क्यों आता है, कैसे आता है और इसका परमानेंटली सॉल्यूशन क्या आएगा। हम आप लोग को 101% guarantee देते हैं, आपका साइकिल का bottom Bracket से अगर साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है तो इजीली आप ठीक कर सकते हैं विदाउट शॉप, विदाउट मैकेनिक के पास ले जाए हुए, क्योंकि हम एक CYCLE MECHANIC है और हमारा काम है सही जानकारी आप लोग तक पहुंचाना। और ये प्रॉब्लम क्यों होता है, किस वजह से होता है और कैसे ठीक होगा, यानी फुल डिटेल्स में बताएंगे। अगर bottom Bracket से साउंड का, नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है, आपका किसी भी कैटेगरी का साइकिल हो, तो मेरा इसका 101% guarantee है आप लोग से कभी भी नॉइज वगैरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा bottom Bracket से। तो आप लोग का ज्यादा समय ना लेते हुए चलिए डायरेक्टली वीडियो को शुरू करते हैं। छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, वीडियो को पूरा देखना है आपको, आप अच्छे से समझ जाएंगे। और अगर आपका फ्रेंड लोग का भी इस तरह का प्रॉब्लम होता है तो आपका अपना साइकिल का सॉल्व तो करेंगे ही करेंगे, साथ में आप अपना फ्रेंड का भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं हमारा ये वीडियो को देख करके, क्योंकि हम एक CYCLE MECHANIC है और हमारे चैनल पे आप लोग को जेन्युइन वीडियो मिलता है और सही जानकारी आप लोग को मिलता है साइकिल के रिलेटेड में। इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा पूरा वीडियो देखने के बाद, और हाँ शेयर भी जरूर कीजिएगा। बस इतना ही आप लोग से हम गुजारिश करेंगे। और अभी हम जहां पर वीडियो शूट कर रहे हैं, जैसा कि देख रहे हैं, ये देखिए जमीन में बैठे हुए हैं, ये देखिए जमीन में बैठ करके हम वीडियो को शूट कर रहे हैं, क्योंकि अभी बरसात का मौसम चल रहा है और आज जो है बहुत ही घना बारिश सवेरे से हो रहा है। क्या बताएं, एकदम परेशान हो गए हैं बारिश से, वीडियो शूट जरा सा भी नहीं हो पा रहा सवेरे से। तो अभी बहुत मुश्किल से जो है थोड़ा देरी के लिए पानी रुका है, जैसा कि देख रहे हैं पूरा आसपास का जो भी है हमारा ये सब देखिए भीगा हुआ है। ये देखिए पूरा एकदम ये प्लेस हमारा पूरा भीगा हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं। उधर में कुछ साइकिल भी रखा हुआ है तो वो भी भीगा हुआ है। ये देखिए यानी पूरा हमारा ये प्लेस भीग गया है और हमें वीडियो शूट करने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा, परेशानी हो रहा। फिर भी आप लोग के लिए हम ये वीडियो को बना रहे हैं, क्योंकि हमारे बहुत सारे डियर सब्सक्राइबर व्यूअर्स ने हमें कमेंट किए हैं कि RAJU G bottom Bracket से नॉइस का प्रॉब्लम, साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, प्लीज़ इस पर आप एक वीडियो बना दें। तो हम ऑलरेडी पहले वीडियो बना चुके हैं, अगर आप लोग वो वीडियो देखें तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं देखें तो वो सब वीडियो भी देख लीजिएगा। हालांकि ये वीडियो देखने के बाद फिर वो सब वीडियो आप लोग को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग को अच्छे से बताते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं साइकिल का bottom Bracket से साउंड का प्रॉब्लम, नॉइस का प्रॉब्लम, आवाज़ का प्रॉब्लम क्यों आता है, कैसे आता है और इसका परमानेंटली सॉल्यूशन क्या आएगा। जैसा कि हम लोग कभी-कभी क्या होता है कि साइकिल चलाते हैं तो साइकिल चलाते चलाते नॉइज़ वगैरह का कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं आता है, चाहे न्यू साइकिल हो या फिर पुराना साइकिल हो, बॉटम ब्रेक से कोई भी साउंड का प्रॉब्लम नहीं आता है। तो बहुत सारे ऐसे हमारे डियर सब्सक्राइबर होंगे, व्यूअर्स होंगे, तो ये नहीं मालूम होगा कि साउंड जो आ रहा है वो एग्जैक्टली bottom Bracket से ही आ रहा है या फिर अदर जगह से आ रहा है, क्योंकि साइकिल में एक ही जगह से जो साउंड का प्रॉब्लम नहीं आता है, आपका व्हील से भी आता है, हैंडल से भी आता है और अदर पार्ट से भी आता है। तो वो फाइंड करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है कि एग्जैक्टली क्या हमारा bottom Bracket से ही आता है।
अगर आप फाइंड कर लिए हैं, अगर आप जान लिए हैं कि हमारा साइकिल में जो नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा है वो bottom Bracket से आ रहा है, तो उसे कैसे ठीक कर रहा है। तो आप अगर न्यू साइकिल अभी अभी जस्ट खरीद के ला रहे हैं साइकिल शॉप से, या फिर कुछ दिन हो रहा है न्यू साइकिल आप खरीदे हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का आपका साइकिल हो, ठीक है, ब्रांडेड हो या फिर नॉन ब्रांड हो, तो एक चीज़ और हम आप लोग को इसमें क्लियर करते हैं। अगर आप ब्रांडेड साइकिल लेते हैं, प्रीमियम कंपनी का साइकिल लेते हैं, तो प्रीमियम कंपनी का जो साइकिल होता है वो सब में आप लोग को नॉइज़ वगैरह का, साउंड वगैरह का प्रॉब्लम बहुत ही कम देखने को मिलता है, नहीं के बराबर में। लेकिन जो मीडियम क्वालिटी का साइकिल होता है, जैसा कि आपका हीरो हो गया, एवन हो गया, हरकुलिस हो गया है, इससे भी ऊंचे ऊंचे जो ब्रांड होता है वो प्रीमियम में आ जाता है, लेकिन एवन, हीरो, हरकुलिस ये सब आपका मीडियम क्वालिटी में आ जाता है, तो इसमें भी आपको प्रीमियम देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें उस तरह का नहीं हो पाता जो कि प्रीमियम साइकिल में होता है। तो ये जो मीडियम साइकिल होता है, जैसा कि यह आप हमारा हीरो स्प्रिंट हॉलर मॉडल का साइकिल देख रहे हैं, तो ये साइकिल हमारा लिया हुआ कम से कम एक से डेढ़ साल हो रहा है। तो इसमें भी बहुत सारे ऐसा प्रॉब्लम के ऊपर हम वीडियो बना चुके हैं, हमारे चैनल पे आप लोग को मिल जाएगा। न्यू साइकिल जब भी आप खरीदते हैं मार्केट से, तो कुछ दिन के बाद साउंड का प्रॉब्लम आ जाता है, चाहे व्हील में हो या फिर bottom Bracket में हो या फिर हैंडल में हो। अगर आप bottom Bracket का साउंड का प्रॉब्लम समझ गए तो अच्छी बात है, अगर नहीं समझे तो हम आप लोग को बताना चाहेंगे, bottom Bracket से जो साउंड का, नॉइस का जो प्रॉब्लम आता है, जो आवाज़ का प्रॉब्लम आता है, वो कुछ इस तरह से रहता है, कट, फिर आएगा कट, फिर आएगा कट, यानी थोड़ा सा भारी टाइप का आवाज़ रहेगा, और एक आपका उससे भी थोड़ा भारी टाइप का आवाज़ रहेगा, एक उससे थोड़ा सा कम भारी टाइप का आवाज़ रहेगा। तो दो तरह का प्रॉब्लम होगा, आपको इसमें फाइंड करना है। एक जो साउंड का प्रॉब्लम आता है, जो नॉइस का प्रॉब्लम आता है, वो आपका फ्रीव्हील से आता है, ठीक है, चाहे नॉन गियर्ड साइकिल हो या फिर गियर्ड वाली साइकिल हो। जैसा कि हम आप लोग को बताएं, किसी भी कैटेगरी का साइकिल हो तो फ्रीव्हील का और bottom Bracket का जो नॉइस का प्रॉब्लम है वो वहाँ पर थोड़ा सा समझने में प्रॉब्लम हो जाता है हम लोग को कि ये फ्रीव्हील का है या फिर bottom Bracket का है। तो बहुत भाई यहाँ पर कंफ्यूजन रहते हैं। तो बताना चाहेंगे एग्जैक्टली जो प्रॉब्लम आता है वो आपका दोनों से ही आता है, फ्रीव्हील से या फिर bottom Bracket से। तो ये आपको समझना पड़ेगा। अगर आप समझ लेते हैं तो अच्छी बात है, अगर आप नहीं समझ पाते हैं तो आपको मैकेनिक को दिखाना है ये चीज़ को कि हमारा जो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है। अगर फ्रीव्हील से आ रहा है, अगर आपका न्यू साइकिल है या फिर आप पुराना साइकिल में न्यू फ्रीव्हील लगाए हैं, कुछ दिन हो रहा है, तो इसमें आपका नॉइस का प्रॉब्लम आता है फ्रीव्हील से, कट कट कट, चार पांच पैडल जैसे आप मारेंगे उसी तरह से ये प्रॉब्लम आता है, ठीक है, नॉइस का। उसके बाद जो आता है आपका bottom Bracket से आता है। फ्रीव्हील का जो प्रॉब्लम है आपका साउंड का, वो आपका एक महीना पंद्रह दिन के अंदर में वो आपका ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाता है, ठीक हो जाता है, आपको कुछ करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। इसके बावजूद भी अगर नहीं जाता है तो आपको मैकेनिक का हेल्प लेना है। मैकेनिक क्या करेंगे कि फ्रीव्हील का अंदर में जो वाशर होता है, जब फ्रीव्हील रिपेयर करेंगे, तो इस पर हम ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो बना चुके हैं, इसे आप रिपेयर कर सकते हैं, वो वीडियो देख लीजिएगा, हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, आप अच्छे से समझ जाएंगे।
तो फ्रीव्हील में जो वाशर होता है वो वाशर को एक निकालना पड़ता है और फ्रीव्हील को फिर से रिपेयर करके फिट करना पड़ता है न्यू फ्रीव्हील को। ये जो नॉइस का प्रॉब्लम है, साउंड का प्रॉब्लम, वो परमानेंटली सॉल्व हो जाता है फ्रीव्हील से। लेकिन bottom Bracket से जो नॉइस का प्रॉब्लम, साउंड का प्रॉब्लम आता है, उसका रीजन क्या है? उसका रीजन यह है कि अगर आप न्यू साइकिल खरीदे हैं तो न्यू में क्या होता है कि बहुत सारा पार्ट्स जो है फुल टाइट रहता है, कुछ कुछ पार्ट्स माइनर जो छूट जाता है, यानी पर्पल तरीके से टाइट नहीं हो पाता क्योंकि उसे अपना एक जगह पकड़ना होता है। तो न्यू साइकिल लेने के बाद जो है एक रीचेकअप के लिए आपको जो है साइकिल शॉप वाले बोलते हैं कि पंद्रह दिन के बाद ले आएंगे या फिर एक महीना के बाद में जब भी ले आएंगे ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा, एक बार हम लोग रीचेकअप कर देंगे। अदरवाइज उस, उस बीच में कोई भी ऐसा प्रॉब्लम होता है साइकिल में तो वो प्रॉब्लम का भी सॉर्ट आउट कर देते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व कर देते हैं, फिर आपका साइकिल में कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं आता है। न्यू साइकिल का bottom Bracket में लूज होने से ये प्रॉब्लम आता है। bottom Bracket में अगर आपके पास पुराना साइकिल है, पुराना साइकिल में भी अगर आप न्यू bottom Bracket लगाए हैं, अगर मैकेनिक अच्छे से फुल टाइट कर देते हैं तो ये आपका सॉल्व हो जाएगा, परमानेंटली नॉइस का प्रॉब्लम नहीं आएगा bottom Bracket से। अगर टाइट करने में माइनर भी अगर छूट जाता है तो कई बार क्या होता है कि साइकिल चलाते चलाते ऑटोमेटिकली अपना जगह पकड़ने के बाद वो लूज हो ही जाता है। जो bottom Bracket का कप होता है, चाहे लेफ्ट साइड का हो या फिर राइट साइड का, ठीक है, राइट साइड का बहुत ही कम लूज होता है लेकिन लेफ्ट साइड का बहुत ही ज़्यादा होता है। और लेफ्ट साइड का कप से ही जो है bottom Bracket को एडजस्ट करके मिलाया जाता है, उसका जो भी प्लेट ढक का प्रॉब्लम होता है उसे भी टाइट किया जाता है, फिक्स किया जाता है। तो ये जो नॉइस का प्रॉब्लम आता है bottom Bracket से, कप लूज होने का वजह से, bottom Bracket का कप जो होता है वो आपका माइनर लूज होने का वजह से, जैसे हम लोग साइकिल चलाने के लिए पैडलिंग करते हैं तो पैडलिंग पे जो थ्रस्ट पड़ता है, जो ताकत लगता है, उसके वजह से साउंड का प्रॉब्लम आता है। यानी ताकत जैसे ही लगाते हैं हम लोग पैडल को दबाते हैं आगे तरफ फोर्स करने के लिए, यानी साइकिल को चलाने के लिए, तो उस टाइम क्या होता है कि ताकत से जैसे दबाते हैं तो एक साइड ज़्यादा प्रेशर मिलने का वजह से अगर कप लूज रहता है तो वो हल्का सा माइनर नीचे की ओर चला आता है। फिर जब आप राइट साइड का पैडलिंग करते हैं तो फिर कप क्या होता है कि ऊपर की ओर चला आता है, तो इससे आपका नॉइस का प्रॉब्लम आता है। तो यही जो टच करता है तो इसी की वजह से कट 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 इस तरह से नॉइस का प्रॉब्लम आता है। तो इसका जो परमानेंटली सोल्यूशन है, आपको फुल टाइट मैकेनिक से करवा लेना है अपना साइकिल का bottom Bracket, ठीक है। फुल टाइट कर देते हैं दोनों साइड का कप को, तो ये जो नॉइस का प्रॉब्लम है, साउंड का प्रॉब्लम परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा। 101% मेरा guarantee है कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, अदरवाइज एक्स्ट्रा और कुछ नहीं होता है। यही एक मेन रीजन होता है bottom Bracket का कप लूज होने की वजह से। एक और चीज हम आप लोग को लास्ट में क्लियर करना चाहेंगे, bottom Bracket का कप को अगर आप अच्छे से टाइट भी करवा दिए हैं मैकेनिक से, अगर आप खुद से भी कर लिए हैं, फिर भी अगर नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा, साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो फिर क्या करना है, पूरा bottom Bracket आपको खोलना है। हालांकि बैरिंग वाला bottom Bracket आपका साइकिल में लगा हुआ है, जो प्रीमियम कंपनी का साइकिल होता है, जो ऊंचा स्टेटमेंट का साइकिल होता है, जैसा कि आप हमारा MTB हॉलर मॉडल का साइकिल देख रहे हैं तो इसका जो bottom Bracket है ये आपका बैरिंग वाला काट है जिसमें है bottom Bracket, ठीक है, यानी बैरिंग वाला bottom Bracket इसमें लगी हुई है। तो इसका अगर हम bottom Bracket को टाइट कर देते हैं तो नॉइज वगैरह का, साउंड वगैरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा, परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा। लेकिन अगर बॉल बैरिंग वाला bottom Bracket रहता है जो कि आपका नॉर्मल साइकिल में देखने को मिलेगा, ठीक है, देसी बीस इंच का साइकिल हो, बाईस इंच का साइकिल हो या फिर एमटीबी रेंज साइकिल हो, अगर उसमें bottom Bracket का कप टाइट भी कर दे रहा है और फिर भी अगर नॉइज का प्रॉब्लम ये बाई चांस ही आता है, ठीक है, सभी भी नहीं आता, बाई चांस ही अगर आता है तो समझ जाए बॉल जो होता है bottom Bracket का वो बॉल वो जो है यानी खराब हो गया है। नया में भी कई बार क्या होता है कि बॉल खराब हो जाता है। ये आपका ज़्यादा करके नॉन ब्रांड का साइकिल में देखने को मिलेगा और आपका नॉन ब्रांड का जो बॉल्स होता है उसमें देखने को मिलेगा। बॉल्स का भी रिव्यू वीडियो हम बनाए हैं तो हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा। ये सब वीडियो आप देख करके अच्छी तरीका से समझ सकते हैं कि क्या क्या खराबी होता है, कौन कौन पार्ट्स हमें अपना साइकिल में लगाना चाहिए और कैसे आप समझ सकते हैं। आपको जेन्युइन पार्ट्स मिलेगा, सही कंपनी का पार्ट्स मिलेगा और प्राइस भी आप लोग को सही मिलेगा। आप हमारे वो सब वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा, सारा वीडियो आपको जो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और अच्छी तरीका से आप वो सब वीडियो को देख करके समझ सकते हैं साइकिल का बारे में। क्योंकि हम जैसा कि आप लोग को बताएं, हम एक cycle MECHANIC है और हमारा काम है सही जानकारी आप लोग तक पहुंचाना, सही जानकारी आप लोग को देना। तो अच्छे से हम आप लोग को बता दिए कि bottom Bracket में जो नॉइस का प्रॉब्लम आता है, साउंड का प्रॉब्लम आता है, वो कप लूज होने का वजह से। तो फुल टाइट अपना साइकिल का कप को टाइट करवा ले, ठीक है, bottom Bracket का ये प्रॉब्लम आपका परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा, फिर कभी भी इन फ्यूचर नॉइस का प्रॉब्लम नहीं आएगा। bottom Bracket आपका जब खराब हो जाएगा तभी ये प्रॉब्लम आएगा नॉइस वगैरह का, वरना नहीं आएगा। आशा करते हैं दोस्तों आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे इसके बावजूद भी माइंड में कोई भी ऐसा क्वेश्चन है आप लोग का तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। एक और जानकारी आप लोग को देना चाहेंगे जो कि हम हर एक वीडियो में देते हुए आ रहे हैं और इस वीडियो में भी अच्छी तरीका से आप लोग को बता रहे हैं आपको क्या करना है। जैसा कि देख रहे हैं हमारे पास एक कीप है, इसमें बाइक का इंजन का जला हुआ ऑयल है। तो आपको जो है न्यू ऑयल का उपयोग करना, बाइक का इंजन का जो न्यू ऑयल होता है, कोई भी ऑयल होना चाहिए, नया होना चाहिए बाइक का इंजन का, ठीक है। अगर फोर व्हीलर का भी इंजन का ऑयल है तो न्यू होना चाहिए, जला हुआ नहीं होना चाहिए। आपको जो है अभी बरसात का मौसम चल रहा है, प्रतिदिन अपना साइकिल का bottom Bracket में या फिर व्हील में हो या फिर हैंडल में हो या फिर चेन वगैरह में हो, आपको ऑयलिंग करना है प्रतिदिन अभी आपको अपना साइकिल में। इससे क्या होगा कि पानी जो है अंदर तक जाएगा भी तो ठहरेगा नहीं, बाहर आ जाएगा और नॉइज़ वगैरह का, साउंड वगैरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा। इस पर भी हम आप लोग को 101% guarantee देते हैं। अगर ये प्रोसेस करते हैं, अगर आप बरसात के मौसम खत्म भी हो जाता है उसके बाद भी अगर आप ये प्रोसेस करते हैं तो ये प्रोसेस आप जो सप्ताह में दो बार तीन बार कर सकते हैं। अगर बरसात का मौसम अभी चल रहा है तो आप डेली करें, आपका साइकिल का जो पार्ट्स भी सही रहेगा, नॉइज वगैरह का प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगा, लॉन्ग लास्टिंग चलेगा आपका साइकिल का पार्ट्स बॉल बैरिंग। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत। और हाँ, बारिश अभी फिर से चालू हो गया है जैसा कि देख रहे हैं।